Good morning all of you. कल हमने चैप्टर सेवन कारक पढ़ना शुरू किया था। आज हम कारक के भेद पढ़ेंगे। फर्स्ट कारक, फर्स्ट कर्ता कारक। जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द से क्रिया के करने वाले अर्थात कर्ता का बोध होता है उसे कर्ता कारक कहते हैं। जैसे मोहिनी ने, उदाहरण, मोहिनी ने गाना गाया, तुम कुछ करना नहीं चाहते, विमल ने पुस्तक पढ़ी, मोहन ने खाना खाया। यहाँ क्रिया हो चुकी है। मोहिनी खाना, मोहिनी ने गाना गा, गा चुकी है, तुम कुछ करना ही नहीं चाहते, विमल ने पुस्तक पढ़ ली है, मोहन ने खाना खाया, मोहन खाना खा चुका है। यहाँ क्रिया हो चुकी है। कर्ता कारक का चिन्ह ने है, जो इसके साथ आ भी सकता है और नहीं भी। सेकंड, कर्म कारक। जिस शब्द पर कर्ता द्वारा की गई क्रिया का प्रभाव पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। उदाहरण, मीना ने आम खाया, तुम विजय को सूचना दे दो, उसको चाय पिला दो, पुलिस ने चोर को पकड़ लिया। कर्ता कारक का चिन्ह को है, यह कभी इसके साथ आता है और कभी नहीं। थर्ड, करण कारक। जिस साधन द्वारा क्रिया की जाती है उसे करण कारक कहते हैं। जैसे हम रेल से जम्मू पहुँचे, यह पत्र शंभू के द्वारा भिजवा देना, गलत लिखा रबड़ से मिटा दो, मुझे अखबार के द्वारा सूचना मिली। हम रेल से जम्मू जाएँगे, हम किससे जम्मू जाएँगे? रेल से। तो यहाँ यहाँ रेल द्वारा क्रिया की जा रही है। यहाँ पत्र शंभू के द्वारा भिजवा देना, शंभू के द्वारा पत्र भिजवाने की बात हो रही है। कर्ता कारक के चिन्ह से और के द्वारा है। संप्रदान कारक, जिसके लिए क्रिया की जाती है या जिसे कुछ दिया जाता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। जैसे बंदर के लिए चने लेकर आओ, रवि को खिलौना दे दो, चाय के लिए इतना दूध कम है, बच्चों के लिए दूध अच्छा होता है। यहाँ कहा गया है जिसके लिए क्रिया की जाती है जिस या जिसे कुछ दिया जाता है। जैसे बंदर के लिए चने लेकर आओ, बंदर के लिए चने लेकर आओ, रवि को खिलौना दे दो। यहाँ जैसे बंदर के लिए चने लेकर आओ तो यहाँ क्रिया की जा रही है। रवि को खिलौना दे दो, रवि को खिलौना दे दो, यहाँ किसी को कुछ दिया जा रहा है। संप्रदान कारक के चिन्ह को और के लिए है।
फिफ्थ, अपादान कारक। जिससे एक वस्तु या दूसरी वस्तु से अलग होने का बोध होता है, उसे अपादान कारक कहते हैं। जैसे संदीप स्कूटर से गिर गया, मैं आरंभ से ही बुद्धिमान रहा हूँ। दिल्ली दिल्ली से मुंबई बहुत दूर है, तुम कल से दिखाई नहीं दिए। यहाँ संदीप स्कूटर से गिर गया, यहाँ एक दूसरे से अलग होने की बात की जा रही है। संप्रदान कारक का चिन्ह से है। संबंध कारक, जो शब्द एक संज्ञा या सर्वनाम का संबंध दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से स्थापित करता है, उसे संबंध कारक संबंध कारक जो शब्द एक संज्ञा या सर्वनाम का संबंध दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से स्थापित करता है, उसे संबंध कारक कहते हैं। उदाहरण, यह रमेश का बैग है, मैंने भाई की घड़ी पहनी है, वे दिव्यांश के पिता हैं, उसकी नानी आई है। संबंध कारक के चिन्ह का, के और की हैं। यहाँ जो पुल्लिंग होता है वहाँ का का उपयोग होता है, स्त्रीलिंग के लिए की का उपयोग होता है और बहुवचन के लिए या आदर सूचक के लिए के का उपयोग होता है। सेवन, अधिकरण कारक। जो शब्द क्रिया के आधार या समय को प्रकट करता है उसे अधिकरण कारक कहते हैं। जैसे तालाब में मगरमच्छ रहता है, गुफा के अंदर पैरों के निशान हैं, पेड़ पर गुलाब खिला है, पेड़ के नीचे छाया है। संबंध कारक के चिन्ह में, पर, के, अंदर, के नीचे आदि हैं। लास्ट कारक, संबोधन कारक। जिस कारक शब्द का प्रयोग किसी को पुकारने में किया जाता है उसे संबंध संबोधन कारक कहते हैं। जैसे, अरे तुम कहाँ से आ गए, वाह आपने तो कमाल कर दिया, हाय यह तो बहुत बुरा हो गया, राहुल तुम किधर जा रहे हो। विशेष में देखिए, संबोधन कारक का कोई चिन्ह नहीं होता, लेकिन इसकी पहचान आश्चर्यजनक चिन्ह में आश्चर्यजनक चिन्ह से की जाती है, से हो जाती है, जो संबंध कारक के तुरंत बाद लगता है। संबोधन कारक सदैव वाक्य के आरंभ में आता है और इसके बाद संबोधन चिन्ह अल्प विराम चिन्ह अवश्य लगता है। जैसे ऊपर सेंटेंस में देखिए, हम एक्सक्लेमेशन साइन लगाते हैं, ठीक उसी तरह से साइन लगे लगता है और लास्ट में पूर्ण विराम लगता है।